यादोव के जनसंख्या को लेकर अमित शाह जब लतारते हैं बिहार की सरकार को तो तेजस्वी यादोव अपना छाती तानकर जबाब देने के लिए सामने आ गए हैं जबाब देते हुए हुए कहते हैं कि scientific proof है हमारे पास scientific तरीका है हमारे पास यहाँ पर हमने बताया कि बोल रहे हैं इसका क्या प्रमाड है उनके पास इसका क्या प्रमाड है कि यादों का जनसंख्या बढ़ाया गया तेजस्वी यादों इसके बाद अजादी के पहले जो जनगर्णा हुआ था उसका डेटा बताते हुए अमीत शाह को तगड़ा जबाब दिया मुहतोर जबाब दिया तेजस्वी यादों ने अमीत शाह को बताया कि यादों पर बोलकर आपने बुरा किया यादों के जनसंख्या पर सवाल उठाना केवल और केवल आपने एक मनघणंत कहानी बनाई आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे लेकिन उससे पहले हमारा परच्छ है अपने मस पाया कि आखिरकार यादों का जनसंख्या कितना है वो कहते हैं कि आजादी के पहले जब बिहार उडिसा और जारखंड तीनों एक राचि हुआ करता था तब उस वक्त पर जब जनगर्ना हुआ था जातिया गीनी गई थी तब यादों का जनसंख्या 11 प्रतिशत था वो कहते हैं कि उडिसा के यादों भी थे जारखंड के यादों भी थे तब 11 प्रतिशत था और एक लंबे समय के बाद समाज का आकड़ा थोड़ा सा बर्टा है किसी का थोड़ा सा घड़ता है तेजस्वी यादो इस बात पर कहते हैं कि यादवो का जनसंख्या उस लिहाज से देखेंगे तो जो भी हार सरकार ने बताया है वो बिल्कुल गलत नहीं है बलकि हमने एक के घर से जाकर डेटा जुटाया है उल्टा वो सवाल पूछते हैं कि आखिरकार तेजस्वी यादो यादवो के जनसंख्या को लेकर जो बोल रहे हैं क्या उनके पास इसका कोई प्रमार है क्या इसका कोई प्रूफ है कोई सबूत है उनके पास या फिर ऐसे ही अंदाया पर कुछ भी बोल रहे हैं इसके बात तेजस्वी यादो एक तगड़ा बात बोलते हैं वो कहते हैं कि अगर जनसंख्या बढ़ाना होता तो बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार कुर्मी समास से आते हैं उनके कुर्मी जात का जनसंख्या इतना कम कैसे हो गया कुर्मी जाती का जनसंख्या इतना कम क्यों जाती कर जनगर्णा में दिखाया गया बलकि अगर ज्यादा दिखान गया और इन तमाम चीजों का जबाब देते हुए तेजस्वी यादों कहते हैं कि अमीत शाह सिर्फ और सिर्फ अपने फाइदे के लिए अपने अंदाज पर एक बात आकर जूट मुठ का बिहार में कहते हैं और उस बात को लेकर अब भ्रम फेलाया जा रहा है जब कि सचाई यह है कि आजादी के पहले जब अंग्रेजों ने जन्गर्णा कराया था तब अंग्रेजों के जन्गर्णा के वक्त यादों सबसे जादा था और आज के समय में भी यादों सबसे जादा है तो उस वक्त में और आज के वक्त में जन्गर्णा में कोई हेर फेर कहें किया ग लालू यादो के दबाव में नितीश कुमार ने उनके जनसंक्या को बढ़ा दिया, तो यस्वी आदों तर्क सही जबाब देते हैं और जबाब ऐसा कि उस तर्क को सुनकर भारती जनता पाटी के निताओं के पास वाकई में शायद कोई जबाब नहीं मिलेगा, अब आगे देखते रहिए कि जातियत जनगर्णा के याकड़ों को लेकर यादवों के डेटा को लेकर आगे और क्या कुछ होता है और क्या कुछ राजितिक रूप से बयानबाजी चलती है आगे जो भी तमाम अपडेट जो भी और जानकारी निकल कर सामने आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे तमाम ख़बरों के लिए हम अरसाथ बने रहिएगा कि हम रेक्षे भी चाहल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंग बहुत बहुत धन्यवाद हुआ